हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। जी हां, आज हम लेके आए हैं HP Victus fa1128tx। जी हां, gaming laptop है i5 13 generation में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, ये laptop हमें HP India से मिला है और जो जिस पार्टनर के थ्रू हमें मिला है वो दिल्ली के अंदर करोल बाग में omen प्लेग्राउंड, जी हां, लेजेंड कंप्यूटरॉनिक्स का omen प्लेग्राउंड यानी HP world है, दिल्ली का एकमात्र हाइब्रिड स्टोर जहां पे आपके HP के सारे gaming laptop बहुत ही बेटर रेट में मिलते हैं और ऑफर्स भी काफी बेटर होती है। अगर आपको laptop लेना है तो एक बार यहां जरूर विजिट करिएगा। ये laptop हमें वहीं से मिला है जो अनबॉक्स होने के बाद कंपनी के पास वापस चला जाएगा। और जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, मैं उनसे यही कहना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारा laptop Master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी हम आने वाले नए नए लैपटॉप्स की वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने बॉक्स अनबॉक्स कर लिया है एज यूजुअल, जैसे कि पावर कोड आपको इसमें मिलती है और इसमें आपको मिलता है 150 वॉट का पावर एडेप्टर राउंड पिन के साथ। जी हाँ, 150 what gaming laptop है। आप उम्मीद मत करिएगा कि 65 वॉट या 90 वॉट मिलेगा। gaming laptop है, मिनिमम आपको 150 वॉट का एडेप्टर मिलता ही है। तो ये है हमारा laptop HP Victus colour. ये कलर पर्सनली मुझे बड़ा पसंद आता है। देखिए, हम बहुत बोर हो चुके हैं, कभी सिल्वर और ब्लैक कलर, ये दो कलर लैपटॉप्स के अंदर मैं तो बड़ा बोर हो चुका हूं। और gaming लैपटॉप्स तो आते ही ब्लैक कलर के अंदर है। आप जब भी देखेंगे तो कभी भी आपको सिल्वर कलर के अंदर gaming laptop नहीं देखेगा, मोस्टली ब्लैक कलर में देखेगा। बहुत कम लैपटॉप्स हैं, जैसे victus में काफी कम सीरीज में लैपटॉप्स है जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ब्लू देखने को मिलता है। अगर कलर की आप बात करें काफी शानदार होता है। अगर हम अब बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की, बिल्ड क्वालिटी victus की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही परफेक्ट होती है जो HP अपनी gaming laptop में देता है। अगर हम इसके बैक पैनल की बात करें तो ये देखिए पूरा ओपन है, यहाँ पे दो कूलिंग फैन इसमें लगे हुए हैं। आपका एग्जॉस्ट के लिए ये सारा ओपन दिया जाता है जिससे laptop कूल रहे, राइट। अगर आप इसकी चारों तरफ से इसकी बिल्ड क्वालिटी देखेंगे तो काफी कोशिश करी है HP ने इस laptop को स्लीक करने की, लेकिन gaming laptop है, आप उम्मीद मत करिए कि ये laptop स्लीक हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं एक हाथ से ओपन करने की, तो एक हाथ से ये laptop ओपन हो जाता है, थोड़ा सा ऊपर उठता है लेकिन बहुत ही माइनर सा है। मैं आपको एक बात और बता दूं, काफी लोग मिस्टेक करते हैं laptop ओपन करने की। मैंने बहुत लोगों को देखा है कभी लेफ्ट से ओपन कर रहे हैं, जैसे मैं ये बंद कर रहा हूं, काफी लोग होते हैं लेफ्ट से ओपन कर रहे हैं या कभी राइट से ओपन कर रहे हैं।
उसके बाद ये कंप्लेन करते हैं laptop के हिंजेस ब्रेक हो गए या laptop की बॉडी टूट गई। किसी भी कंपनी का laptop हो, हमेशा आपको laptop ओपन करने के लिए सेंटर से जगह दी जाती है। आप हमेशा laptop को जब भी सेंटर से ओपन करेंगे तो कभी भी laptop के हिंजेस खराब नहीं होंगे। साइड से धीरे धीरे आप ओपन करेंगे, वो धीरे धीरे एक बारी में ही नहीं खराब होते, धीरे धीरे आप 10 बार, 20 बार, 500 बार होंगे, 600 बार में आपका laptop के हिंजेस खराब हो जाएंगे। आपने एक चीज इस तरह नोटिस नहीं करी, जब हम बात कर रहे थे कि हमने laptop को खोला उसमें आपको वॉबलिंग देखने को नहीं मिली। देखिए बहुत बहुत कम वॉबलिंग है जो आपको इसमें देखने को मिलती है, ना के बराबर, जो एक्सेप्टेबल होती है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, laptop को बूटअप करेंगे, इतने पोर्ट्स देखेंगे, कॉन्फ़िगरेशन, और फिर कहीं मत जाइएगा, laptop का बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाएंगे। laptop के लेफ्ट साइड में आप देखते हैं तो आपको चार पोर्ट दिखाई देंगे। जो एक फर्स्ट पोर्ट है वो है आपका HDMI 2.1, आपका है प्रोजेक्टर और LED TV connect करने के लिए। दूसरा आपको मिलता है USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ। तीसरा आपको मिलेगा RJ45 10x100x1000, gaming laptop में लैन पोर्ट जरूरी होता है, वो ये है। और एक आपको मिलता है टाइप C 5 Gbps signalling rate के साथ। अगर हम बात करेंगे राइट साइड की तो laptop के राइट साइड भी आपको चार पोर्ट मिलेंगे। पहला है आपका चार्जिंग जैक laptop को चार्ज करने के लिए। दूसरा आपको मिलता है USB type A 5 Gbps signalling rate के साथ। एक आपको मिलेगा 3.5 mm का ऑडियो जैक आपका हेडफोन माइक कनेक्ट करने के लिए, और एक आपको मिलता है SD card reader.
ये दोस्तों देखते हैं laptop की सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन क्या है। बात करेंगे प्रोसेसर से। i5 13 generation, जी हाँ, 13420H processor आपको इसमें मिलता है। gaming laptop है तो हमेशा याद रखिएगा gaming में H आएगा या HX आएगा। U processor अगर आपको कोई कह रहा है कि laptop gaming laptop है और you processor है तो वो ऐसा संभव नहीं है। हर gaming laptop में आपको एटलीस्ट H processor जरूर मिलता है। बेस स्पीड की बात करेंगे 2.1 गीगाहर्ट्ज बेस स्पीड है। मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी जो इस प्रोसेसर की होती है वो है 4.6 गीगाहर्ट्ज। कोर्स की बात करेंगे 8 कोर्स है जिसमें 4 परफॉर्मेंस कोर है और 4 आपके एफिशिएंट है। जी हाँ, इसी वजह से आपके लॉजिकल प्रोसेसर आपको 12 इसमें मिलते हैं। हमेशा आप याद रखिएगा, इसमें कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा कि 8 कोर है तो उसमें 4 परफॉर्मेंस है और 4 एफिशिएंट है। L3 cache की बात करेंगे तो 12 MB L3 cache आपको इसमें मिलती है। बात करते हैं मेमोरी की, 16 GB 16 GB आपको इसमें DDR4, जी हाँ, 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम मिलती है। अब इसमें 2 स्लॉट में लगी हुई है, 4-4 GB लगी हुई है या एक लगी हुई है, वो हम जब laptop का बैक पैनल ओपन करेंगे तब आपको दिखाएंगे। हमारे कुछ व्यूअर्स तो पहचान भी गए होंगे कि इसमें कितनी लगी हुई है, जो नहीं पहचाने उनके लिए laptop का बैक पैनल ओपन करके हम आपको दिखाएंगे।
डिस्क 512 GB की आपको इसमें SSD मिलती है, जिसकी कैपेसिटी 477 GB है। WD की इसमें SSD आपको मिलती है। देखिएगा, काफी जो लोग होते हैं वो बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब हम इसमें दिखाते हैं आपको इसमें WD की SSD अगर देखने को मिल रही है तो आप ये सोचते हैं fa1128 में सब में ही आपको WD की SSD मिलेगी। हमेशा स्पेसिफिकेशन सेम होगी, ब्रांड चेंज हो सकता है। तो कभी भी आप ये कंफ्यूज मत होइएगा कि SSD हमारी WD की ना होके कियोस है तो वो ओरिजिनल है या नहीं है। ऐसा हो सकता है कि हार्ड डिस्क आपको चेंज मिले। ग्राफिक्स, जो इंटरनल ग्राफिक्स होता है intel के अंदर UHD graphics है। जो हमारा मेन ग्राफिक्स है वो है NVIDIA GeForce RTX 2050 dedicated 4 GB के साथ। जी हाँ, इसके अंदर आपको 2050 ग्राफिक्स मिलते हैं NVIDIA RTX। जो हम बात करेंगे 1650 NVIDIA GeForce आता था, ये उससे एक स्टेप ऊपर आपको आता है 2050 ग्राफिक्स। अगर मैं इसकी TGP की बात करूं तो मैं आपको वो दिखाता हूं। अगर हम इसकी TGP देखते हैं तो इसकी मैक्सिमम जो पावर है वो आपको देखने को मिलती है 50 वाट की। जी हाँ, मैक्सिमम ग्राफिक पावर इसमें 50 वाट की मिलती है। हम वापस आते हैं कॉन्फ़िगरेशन पे। प्रोसेसर इसमें शेयर्ड GPU है जो वो 7.8 GB है, जो आपका रैम शेयर करता है, टोटल 11.8। लेकिन ये dedicated में आपका 4 GB graphics ही कहलाएगा। और हम इसके वाईफाई की बात करेंगे तो वाईफाई इसमें 6E है और ब्लूटूथ 5.3 इसमें आपको मिलता है।
जो वॉइस कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते हुए वन कॉन्फ़िगरेशन के समय में आपको सुनाई दे रही थी वो हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी थी। करते हैं इस स्क्रीन, तो आपको इसकी 15.6 इंचेस की फुल HD display आपको मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाई 1080 आपको मिलेगा। हर्ट्ज की बात करेंगे 144 हर्ट्ज की स्क्रीन है, 9 ms response time और IPS display आपको इसमें मिलेगा। micro-edge display है, anti-glare है, 250 nits और 45% NTSC के साथ। अगर आप इसके वेबकैम की बात करेंगे तो इसमें आपको 720p HD camera मिलता है विद टेम्पल नॉइज रिडक्शन और integrated dual array digital microphone के साथ आपको इसका कैमरा मिलता है। इसमें आपको 15.6 इंचेस का फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड मिलता है। अगर हम कलर की बात करेंगे, परफॉर्मेंस ब्लू कीबोर्ड है इसके अंदर न्यूमेरिकल कीपैड के साथ। तो दोस्तों इसका माइक भी जो आता है हमारा नॉइस रिडक्शन के साथ आता है, तो हम उसकी भी आज टेस्टिंग करते हैं। हमने यहाँ पे वॉइस रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है और यहाँ हमने एक साउंड प्ले कर दिया है। अब साउंड प्ले हो रहा है, हम यहाँ पे बोल भी रहे हैं और वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब हम ये देखेंगे कि इसने कितना नॉइस रिड्यूस किया है, जो भी बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा है या जो भी नॉइस हो रही है अब वो हम देखते हैं। अब हमने ये रिकॉर्ड कर लिया, हम इसको रोक देते हैं, यहाँ पे हम इसको स्टॉप करते हैं। अब हम प्ले करके देखते हैं कि हमारा जो नॉइस है वो कितनी रिड्यूस हुई। हमने यहाँ पे वॉइस रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है और यहाँ हमने एक साउंड प्ले कर दिया है।
अब साउंड प्ले हो रहा है, हम यहाँ पे बोल भी रहे हैं और वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब हम ये देखेंगे कि इसने कितना नॉइज रिड्यूस किया, जो भी बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा है या जो भी नॉइस हो रही है, अब वो हम देखते हैं। अब हमने ये रिकॉर्ड कर लिया, हम इसको रोक देते हैं यहाँ पे हम। तो दोस्तों आपने देखा कि जो हमने वॉइस रिकॉर्ड करी उसके अंदर बैकग्राउंड म्यूजिक बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं हुआ। इसका मतलब अगर आप ये laptop लेते हैं तो आप इसी laptop के माइक से अपनी मीटिंग, कॉन्फ्रेंस या क्लासेस आप अटेंड कर सकते हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक आपको परेशान नहीं करेगा। तो दोस्तों laptop हमने ओपन कर लिया है। देखिए हम बात करेंगे तो gaming laptop है, जैसे कि आपको पता है कि ग्राफिक्स भी होता है और प्रोसेसर भी होता है, दोनों ही इसमें आपको मिलते हैं और दोनों ही हीट करते हैं जब आप यूज करते हैं, इसीलिए दोनों के लिए अलग अलग फैन है। आप ग्राफिक्स से या प्रोसेसर यूज कर रहे हैं, दोनों ही हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, दोनों हीट करते हैं, इसी वजह से आपको कूलिंग वेंट के साथ दो फैन लगाए जाते हैं। यहाँ आपको दो रैम दिखाई दे रही है। देखा कि हमने 16 GB RAM थी, 8-8 GB की दो रैम इसमें लगी हुई है। अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं दोनों ही रिमूव करनी पड़ेगी, दोनों रिमूव करके आप 16-16 GB की लगा सकते हैं। साथ में एक आपको SSD दिखाई दे रही है WD की, यहाँ पे भी आपको इसमें कोई और स्लॉट नहीं है, साथ में ऑप्शन लग सकती थी लेकिन वो नहीं है। तो अगर आपने SSD भी अपग्रेड करनी है तो साथ में रिमूव करके ही आप कर पाएंगे, नेक्स्ट आपको दूसरी कोई नहीं मिलेगी। वाईफाई 6E, Bluetooth 5.3 यहाँ पे लगा हुआ है। आप बैटरी की बात करेंगे, बैटरी है हमारी 3 सेल की, 52 वर्क आवर की इसमें आपको बैटरी मिलती है। और साथ में आपको दो स्पीकर यहाँ पे देखिए, दो स्पीकर भी आपको लगे हुए हैं, दो स्पीकर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करेंगे अपग्रेडेशन की तो एक्स्ट्रा इस पे कोई भी रैम का स्लॉट भी नहीं है, ना ही कोई SSD का स्लॉट है, लेकिन दोनों ही आप अपग्रेड कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग रिमूव करके ही आप अपग्रेड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया आपका i5 13 generation के साथ, हमने देखा 16 GB RAM और 4 GB graphics 2050 के साथ। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं rtx की ये स्टार्टिंग सीरीज आप इसको कह सकते हैं 2050, क्योंकि इसके बाद ही 3050 और फिर 3060, उसके बाद 4000 सीरीज। इससे पहले जो अभी तक हम देख रहे थे वो NVIDIA GeForce के अंदर वो NVIDIA GTX आता था 1650 या 1660 ग्राफिक्स, तो 2050 उससे बेटर परफॉर्मेंस देता है, ये याद रखिएगा, क्योंकि काफी लोग यहाँ पे भी कंफ्यूज होते हैं कि 1650 बेटर है या 2050 बेटर है। ये rtx graphics है, उससे बेटर है।
देखिए, अगर हम laptop की देखेंगे, अगर आप एक मिड रेंज में देख रहे हैं, हम इसके प्राइसिंग की भी बात कर लेते हैं। ये laptop मार्केट में अप्रोक्सीमेटली 65,000 के आसपास मिलता है। अगर हम इस रेंज के अंदर एक gaming laptop देख रहे हैं या videoediting के लिए, तो उसमें ये परफेक्ट है। i5 13 जन में आपको ये laptop मिलता है। अगर हमने स्क्रीन देखा तो इसमें एक चीज और है, इसमें हमने स्क्रीन देखी तो 100% sRGB नहीं है। अगर आप कोरेल या फोटोशॉप जैसे जिसमें आपको कलर की बहुत ज्यादा एक्यूरेसी चाहिए होती है, तो आप ये laptop मत लीजिएगा, मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि 250 nits और 250 nits के साथ आता है, 45% आपको इसमें sRGB मिलेगा, तो यहाँ पे ये आपको 100% कलर की एक्यूरेसी नहीं दे पाएगा। लेकिन हाँ, अगर आपने gaming करनी है, 144 Hz की स्क्रीन है, तो आपके लिए ये परफेक्ट है। आपने editing करनी है, videoediting, coding वगैरह, ये सब आप इस laptop पे कर सकते हैं। gaming भी मोस्ट ऑफ the games आपकी इसमें इजीली प्ले हो जाती है। आप हाँ, आपको बहुत ही हायर एंड पे जाना है कि तो आपको एक बार इसका ग्राफिक्स लैग कर सकता है, उसके लिए आपको 3050 या 4050 चाहिए होता है। अदरवाइज बाकी मोस्टली गेम्स वगैरह सब इस पे प्ले होती है। ग्राफिक्स आप वर्क करना है, डिजाइनिंग और वीडियो editing, ये सब इस laptop पे इजीली हो जाएगी। अगर हम बात करेंगे इसके कीबोर्ड की भी, तो भी आपको बैकलिट कीबोर्ड इस laptop के अंदर मिलता है। और मैं आपको ये भी बता दूं, victus laptop है, victus laptop के साथ HP time to time HyperX headphone और माउस की ऑफर देता रहता है। जब भी आप HP world में जाएं तो आप जरूर पूछिएगा कि इसमें HyperX के हेडफोन, HyperX एक बहुत ही gaming एसेसरीज आती है, उसकी काफी अच्छी क्वालिटी होती है, तो आप जरूर पूछेगा। कभी 1000 में, कभी 2000 में, टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, लेकिन आपको एक बहुत ही अच्छे डिस्काउंट के ऊपर इसके साथ HyperX के हेडफोन माउस भी मिल जाते हैं। और अगर आपने victus या कोई भी omen gaming laptop लेना है, HP का लेना है, तो आप दिल्ली के अंदर करोल बाग में HP world Omen playground, Delhi NCR का इकलौता हाइब्रिड स्टोर है, एक बार आप यहाँ पे जरूर विजिट करिएगा। यहाँ पे आपको gaming laptop बहुत ही डिस्काउंट पे, अच्छे डिस्काउंट पे मिल जाएंगे। और भी HP world है जिनके नंबर्स हमने नीचे दे रखे हैं, आप हमने काफी सिलेक्ट करके दिए हैं, आप एक बार प्राइस जरूर चेक करिएगा। अगर हम बात करें वारंटी की, तो HP इसके साथ आपको 1 ईयर की वारंटी देता है ऑन साइट। अगर आपको एक्सटेंड करानी हो तो आप एक्सटेंड करा सकते हैं। आप एक्सीडेंटल डैमेज लेना चाहें तो मैं आपको ये भी बता दूं, HP अपने victus के laptop के साथ 5000 रुपीज में 3 ईयर का एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन देता है। जी हाँ, याद रखिएगा, 5000 में 3 इयर्स का। मोस्टली मैंने देखा है मार्केट के अंदर जो काफी जो प्लेयर HP world नहीं होते या HP exclusive stores नहीं होते, वो लोग एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन 13,000 रुपए की, 12,000 रुपए की देते हैं 3 साल की, और काफी लोग उनको परचेस कर भी लेते हैं। मैं आपसे यही कहूंगा कि आप 13,000 रुपए की एक थर्ड पार्टी वारंटी ले रहे हैं, जबकि वारंटी मैंने देखा है वो मिलती भी नहीं है लोगों को। इससे बेटर है जब भी आप laptop लें तो हमेशा laptop की, अगर HP का laptop ले रहे हैं तो आप HP से ही वारंटी एक्सटेंड करिए, लेनोवो का ले रहे हैं तो लेनोवो, डेल का ले रहे हैं तो डेल का।
और कभी भी थर्ड पार्टी बिल्कुल भी मत लीजिएगा जब आपको HP खुद ही 3 साल की 5000 रुपीज में एक्सटेंडेड वारंटी दे रहा है। इससे सस्ती आपको नहीं मिलेगी और वारंटी मिलने की भी आपको गारंटी रहती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आगे आने वाले नए नए laptop की वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।